तमाम कयासों पर विराम लगाते हुए मद्ध प्रदेश के नई सियम का एलान हो गया है मुहन यादो मद्ध प्रदेश के नई सियम होंगे उन्हें विधायक दलका नेता चुन लिया गया है वे साल 2013 में पहली बार विधायक वने थे सिवराज सिंग चोहान की पिछली सरकार में वे उच सक्षा मंती थे मुहन यादो संग के करीबी माने जाते हैं और वह उज्जेन दक्षिन से तीसरी बार विधायक चुने गया है इसी के साथ मद्ध प्रदेश में दो डिप्टी सियम का भी एलान हो गया है राजिन शुकला और जग्दीज देवला मद्ध प्रदेश के डिप्टी सियम होंगे 58 साल के मुहन यादो की पहचान पड़े लिखे नेता के तौर पर होती है वे बीसी, लल्ल्बी, राजनितिक विध्यान से म.A, M.B.A की डिग्री हासल कर चुके है वे प्यस्डी भी है, इसी वज़े से उज्जेन शहर में उनकी पहचान डॉक्टर यादोस नाम से है मुहन यादोस भी राजनितिक विध्यात चातर जीवन से ही शुरू हो गई थी वे साल 1982 में माधव विज्यान महा विध्याले में चातर संगे सह सचिप और फिर 1984 में चातर संग के अध्यक चुने गए थे इसके बाद साल 1984 में अखिल भारती विद्यार्थी परिशत उज्जैन के नगर मंतरी और 1986 में विवाक प्रमुक बने साल 1988 में वे अखिल भारती विद्यार्ती परशद मंद्य प्रदेश के प्रदेश सह मंत्री एवं रास्टी कारकाणी के सदस्य और 1989 परिशद की प्रदेश इकाई के प्रदेश मंत्री बनाए गए साल 1991 बान में में वे परिशद के रास्टी मंत्री बनाए गए साल 2013 में में पहली बार विधायक निर्वाचित होग कर सदन पहुँचे साल 2018 में दूसरी बार चुनाव जीत करवा सिवराज सिंग चोहान की सरकार में उचिसक्षा मंत्री बने चुनावी हलक नामे के मताविक मोहन यादों के पास कुछ 42 करूण रुपय की समपत्ति है हलांकि उनके उपर करी 9 करूण रुपय की देंदारी भी है मोहन यादों के गिंती राज के अमीर रेताओं में होती है साल 2018 में वे सबसे अधिक संपत्ती घोशित करने वाल उम्मी द्वारों में टॉप थी में से एक थे उनसे उपर सिर्व भुपेंद सिंग ही थे हाल ही में हुए विधान सबाद शुनाओं में उन्होंने अपनी संपत्ती का प्योरा दिया था जिसके मताबिक उनके पास 1.41 लाख रुपे कैश है वहीं उनकी पतनी के पास 3.31 लाख रुपे कैश है अलग अलग बैंकों में उनके और उनकी पतनी के पास 28.68.044 रुपे जमा है बता दे कि मुख्यमंत्री की रेस में कहीं से भी मुहन्यादों का नाम नहीं था विधायक दल की बैठर से पहले भी जो फोटो सेशन हो रहा था उसमें मुहन यादो सबसे पीछे नजर आ रहे थे तमाम राजनेतिक पंडित, श्रीवराद सिंग चोहान, जोतिराद्वित सिंधिया, नरेज सिंग तोमर, कैलास विजाईवरगी, प्रिलाद पटेल और वीडी शर्मा के नामों पर क्यास लगा रहे थे लेकिन अंत में नाम आया मुहन यादों का इसी के साथ मुहन यादों मद प्रदेस के नए सियाम होंगे, राज में हुए विधान सबाद चुनाओं में बीजेपी को प्रचन बहुमत मिली और उसे 163 सीट मिली, वहीं कॉंग्रेस 66 सीटों पर सिमट गी इस वीडियो के बारे में आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके जुरूर बता हैं और ऐसे ही वीडियो के लिए बने रही है न्यूजेटेन हिर्वी औरिजिनल्स के साथ